स्वागत है आप सभी का। देखिए, पिछले video में मैंने आपको बताया था कि one nation one election अगर आप करवाएंगे तो संभव नहीं है, लेकिन अगर मंशा होती इस सरकार की तो पहले दिखाई देती कि मंशा है ही नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक देश एक चुनाव की बात करीब 10 सालों से कह रहे हैं और चुनाव आयोग करीब 40 साल से कह रहा है कि एक देश एक चुनाव, लेकिन पूरे देश में एक साथ चुनाव कराने की वास्तविक मंशा कभी दिखाई नहीं दी। अगर भारतीय जनता पार्टी, अगर नरेंद्र मोदी या फिर चुनाव आयोग की वास्तविक मंशा होती कि हमें ना एक बार में चुनाव सब करा लेने चाहिए, अब तक कुछ सार्थक पहल हुई होती। कोई सार्थक पहल नहीं हुई। पिछले करीब 10 साल से हर साल चुनाव होते आ रहे हैं और कभी क्या ये सोचा गया है कि कुछ राज्यों के चुनाव आगे पीछे करके उसको क्लब कर दिया जाए, पूरे देश में एक बार में या फिर ज्यादा से ज्यादा दो बार में चुनाव कराए जाएं? अगर ऐसा सोचा गया होता तो अब तक लक्ष्य को हासिल कर लिया गया होता। कॉमन सेंस। अब होता क्या है, ये सिर्फ आइडिया जनरेट करते हैं, बोले हमने ये सोचा, आइडिया फेंका, सनसनी बना दी। बस सनसनी बनाने के लिए यही माहौल बनाया जाता है। सबसे पहले ना आपको ये बात समझनी चाहिए कि पूरे देश में एक साथ चुनाव कराया जा सकता है क्या, लेकिन ये सुनिश्चित करना होगा ना कि अगर ये हो तो बहुत मुश्किल है कि हर लोकसभा और हर विधानसभा चुनाव अपना कार्यकाल पूरा करें, बहुत मुश्किल है। इसीलिए किसी भी मुकाम पे गाड़ी पटरी से उतर सकती है, डीरेल हो सकती है। एग्जाम्पल 1967 के बाद उतर गई थी, वो एग्जाम्पल याद कीजिए। इसलिए ज्यादा व्यवहारिक ये रहेगा कि राज्यों के चुनाव को क्लब करके दो बार में चुनावों को कराया जाए। 5 साल में दो बार चुनाव कराए जा सकते हैं। जैसे अमेरिका का एग्जाम्पल ले लीजिए, अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शन सुने होंगे आपने, मिड टर्म के चुनाव होते हैं। अगर केंद्र सरकार और चुनाव आयोग चाहते हैं तो कई साल पहले ऐसा कर चुके होते, लेकिन ऐसी कोई पहल आपने देखी नहीं। 24 खड़ा है, बस सनसनी फैला दी। लेकिन पिछले 10 साल में हर साल दो दो चार चार महीने के अंतराल पर अगर आप देखेंगे तो वो चुनाव होते दिखाई देंगे। मिसाल के तौर पर एग्जांपल दे दूं तो अभी देखा आपने त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में चुनाव हुए थे। फिर उसके बाद मई में कर्नाटक के चुनाव होते हैं, नवंबर में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के चुनाव होने हैं, तेलंगाना के चुनाव होने हैं और मिजोरम के चुनाव होने वाले हैं। ये तो आसपास ही चल रहे हैं ना आपके। अगले साल लोकसभा के साथ ओडिशा, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के चुनाव हैं और साल के अंत में 3 अलग-अलग महीनों में महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड के भी चुनाव हैं। अगर वास्तव में केंद्र सरकार और चुनाव आयोग one nation one election पे बहुत ज्यादा सीरियस हैं तो थोड़ा आगे पीछे करके इन 16 राज्यों के चुनाव और लोकसभा चुनाव एक साथ कराए जा सकते थे। कोई पहल दिख रही है?
देखी। अब जैसे ही 2024 में लोकसभा चुनाव खत्म होते हैं तो उसके अगले साल 2025 में जनवरी में दिल्ली में और फिर नवंबर में बिहार में विधानसभा चुनाव होगा। उसके अगले साल 2026 में तमिलनाडु, केरल, वेस्ट बंगाल, असम में चुनाव होगा। उसके अगले साल यानी कि 2027 में खुद उत्तर प्रदेश का चुनाव होगा। उत्तराखंड, पंजाब, मणिपुर, गोवा, इन सभी राज्यों में चुनाव होंगे। अगर केंद्र सरकार और चुनाव आयोग गंभीरता से विचार करे तो इन तीनों सालों में होने वाले चुनावों को क्लब करके एक साथ 2026 में चुनाव कराया जा सकता है। कराएंगे क्या? इस तरह से क्या होगा अगर कराते हैं तो? एक तरह का ना एक चक्र बन जाएगा कि लोकसभा के साथ 16 राज्यों के चुनाव और उसके दो साल बाद बाकी राज्यों के चुनाव एक साथ क्लब करके बनाए जा सकते हैं। और ये कॉमन सेंस से भी ठीक लगता है, काफी ज्यादा व्यवहारिक भी है। लेकिन होगा तब ना जब इनकी मंशा ठीक हो, समझे? अगर मेरी बात से सहमत है इस video को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि इस तरह से चीज चलेंगी तो सनसनी नहीं कार्रवाई होगी। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।